Supreme Court ने सोमवार को Child Pornography पर बड़ा फैसला दिया। Supreme Court ने साफ कर दिया कि Child Porn देखना या उसे स्टोर करके रखना भी POCSO और IT कानून के तहत अपराध है। Chief Justice DY Chandrachud और Justice JB Pardiwala की बेंच ने ये फैसला सुनाया है। Supreme Court ने फैसला मद्रास हाईकोर्ट के फैसले को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर दिया है। मद्रास हाईकोर्ट ने अपने फैसले में कहा था कि Child Pornography देखना या रखना अपराध के दायरे में नहीं आता। हाईकोर्ट के इस फैसले को कई एनजीओ ने Supreme Court में चुनौती दी थी। इससे पहले इसी साल अप्रैल में इसी मामले में सुनवाई के दौरान Supreme Court ने टिप्पणी की थी कि बच्चे का पोर्न देखना शायद अपराध न हो, लेकिन पोर्नोग्राफी में बच्चे का इस्तेमाल होना अपराध है। आपको बता दें, Supreme Court ने सभी अदालतों को Child Pornography शब्द का इस्तेमाल न करने का निर्देश भी दिया है। Supreme Court ने साफ किया कि बच्चों के साथ यौन अपराध से जुड़े वीडियो को सिर्फ डाउनलोड करना, देखना या उसे अपने पास इलेक्ट्रॉनिक गैजेट में रखना भी अपराध है। Supreme Court ने कहा कि इसे POCSO एक्ट के सेक्शन पंद्रह एक के तहत अपराध माना जाएगा। कोर्ट ने कहा कि भले ही किसी शख्स का मकसद ऐसे वीडियो को पब्लिश करना या फिर किसी दूसरे को भेजने का न हो, फिर भी ये POCSO एक्ट के तहत अपराध माना जाएगा। आपको बता दें, साल 2019 में Child Porn डाउनलोड करने के आरोप में 28 साल के युवक पर POCSO और IT कानून के तहत केस दर्ज हुआ था। मद्रास हाईकोर्ट के जस्टिस आनंद वेंकटेश ने इस केस को ये कहते हुए रद्द कर दिया था कि Child Porn देखना POCSO और IT act के तहत अपराध नहीं है। हाईकोर्ट ने ये तर्क दिया था कि आरोपी ने केवल Child Porn देखी थी और इसके लिए उसने किसी बच्चे का इस्तेमाल नहीं किया था। अब इस केस में Supreme Court ने कई सुझाव दिए हैं। उन्होंने कहा है, अदालतों को अपने फैसले में Child Pornography शब्द की जगह चाइल्ड सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेटिव मटेरियल का इस्तेमाल करना चाहिए। और अदालत ने ये भी सुझाव दिया कि सेक्स एजुकेशन पर जोर दिया जाना चाहिए, जिसमें Child Porn से जुड़े कानूनी और नैतिक प्रभावों की जानकारी शामिल हो। Supreme Court ने सुझाव दिया कि केंद्र सरकार एक एक्सपर्ट कमेटी बना सकती है जो सेक्स एजुकेशन का एक सिस्टम तैयार करे। कोर्ट ने स्कूलों को सलाह दी कि कम उम्र से ही बच्चों को POCSO कानून के बारे में बताया जाना चाहिए।